हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको दिखाऊंगा कल का हमारा अधूरा छोड़ा हुआ पार्ट टू, भाग दो। जो हमारे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। देखो ये इंजन लेथ में से आ गया है, सी एन जी पार्ट दो, भाग दो, भाग दूसरा। देखो ये सब लेथ में से लेथ काम होके आ गया है। इसका क्रैक भी बढ़िया से ठीक कर दिया, इसमें ब्रास नहीं डाल दिए। अब हम इसको क्या करेंगे, केरोसिन से साफ करके एक बार पानी से प्रेशर मरवा लेंगे। प्रेशर मार के साफ कर लेंगे ताकि इसमें जो भी एमरी है वो सारी एमरी निकल जाए। ठीक है, इस तरह से हम लोग इसकी अच्छे से सफाई कर लेंगे, फिर हम इसको फिटिंग कर देंगे। ठीक है दोस्तों, कल मैंने दिखाया था सब ये जो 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 चीज़ इसकी ख़राब हुई थी वो बताया था। आज मैं उसको कैसे फिटिंग करना है वो सिखा रहा हूँ। ठीक है, देखो ये चौकड़ी है ना, ख़राब हो गई थी तो मैंने इसका चौकड़ी और रोड दोनों नए डाल दिए हैं, गियर क्रॉस और क्रॉस रोड दोनों को चेंज कर दिया। इसमें क्या है, उसको बढ़िया से ही रखना पड़ेगा क्योंकि नहीं तो गियर में कुछ होगा तो भी इंजन को पूरे को खोलना पड़ेगा। ठीक है, इस तरह से मैं इसको फिटिंग कर लूँगा। ऑयल वॉयल डाल के। बेरिंग बहुत अच्छा वाला था तो बेरिंग चला लिया है, बेरिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं था। और इसके बेरिंग बहुत कम जाते हैं सीएनजी में, ज़्यादा नहीं जाते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से इसका गियर को सेटिंग करके फिटिंग कर लेंगे। ठीक है, मैं आपको गियर क्रॉस सेटिंग दिखा देता हूँ। देखो आगे मैं दिखा देता हूँ आपको गियर क्रॉस सेटिंग कैसे करना है। देखो ये मैं इसका जो बीच में आ गया है ना, तो ये फिटिंग करके इसको, इसका पार्ट्स का नाम मुझे बहुत अच्छी तरह से मालूम नहीं है क्योंकि मैंने ये पहली बार ही खोला है, मुझे इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है। फिर भी मैं इसमें ट्राई कर रहा हूँ अच्छे से इस भाई को करके दे सकूँ काम। मेरा पहला ही इंजन है, मैंने कभी भी पेट्रोल इंजन खोला ही नहीं है और फिटिंग भी नहीं की है। ये पहला सीएनजी इंजन मैं खोल रहा हूँ, पेट्रोल इंजन। देखो इसके गियर क्रॉस में है ना प्रॉब्लम है, देखो इसका सेटिंग करना पड़ेगा। दो पैकिंग और भी मैं इसमें डालूंगा, एक पैकिंग डाला है गियर चेंजर में, दो पैकिंग डाल के इसका इस तरह से मैं सेटिंग कर लूँगा। जैसे हम लोग अपनी पियागो रिक्शा में करते हैं इस तरह से ही इसका भी सेटिंग कर सकते हैं। मैं तो इसी तरह से कर रहा हूँ क्योंकि मैंने किसी को पूछा भी नहीं, किसी के कोई एक्सपीरियंस भी नहीं लिया, ऐसे ही खोल दिया है।
देखो मैं इधर दो पैकिंग लगा के तीन पैकिंग हो जाएंगे, एक इसमें लगा हुआ है और दो ये, तो इसको इस तरह से मैं फिटिंग कर लूँगा। फिटिंग करके वापस से चेक कर लेंगे। ऐसा क्या, ऐसा नहीं है कि कोई काम हमसे नहीं हो सकता, सब काम हमसे हो सकते हैं। खोलते टाइम आप पूरी पूरी चीज़ को खोल खोल के देखते जाओ और फिर उसको फिटिंग करने के टाइम पे थोड़ा ध्यान दे के फिटिंग कर लो। देखो मैंने ये तीन पैकिंग लगा दिए है यहाँ पे, तो ये तीन पैकिंग लगा के हम लोग क्रॉस चेक कर लेते हैं। देखो यह गया, ये चौथे गियर में कंप्लीट पड़ रहा है, अभी कंप्लीट हो गया। देखो ये ऊपर खींच गया, देखो हो गया, ये चलेगा इसका सेटिंग, क्योंकि मैंने इसका गियर चेंजर ओरिजिनल डाला, इसका क्रॉस ओरिजिनल और इसका रोड भी ओरिजिनल ही डाला है। तो ये सेटिंग ऐसे ही मेरा आ गया, तो मैंने ऐसे ही फिट कर देना है इसको। देखो ऐसे मैं ये कच्चा कच्चा फिटिंग करके सब पहले चेक कर लेता हूँ और फिर अब बारी आती है इसकी क्रैक की। क्रैक को भी हम लोग ऐसे एक पैकिंग डाल के यहाँ पे जॉइंट में यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और हम लोग क्रैक को भी इस तरह से ही सेटिंग कर लेंगे। देखो ये एक वॉशर आएगा, एक वो साइड आएगा, एक वॉशर इस साइड आएगा, दो वॉशर रखना ही है। ऑयल प्ले रखो, अगर ऑयल प्ले नहीं रहता तो एक वॉशर निकाल दो। देखो एकदम पानी के जैसा घूम रहा है ये। ऑयल प्ले भी है इसमें, बढ़िया सा ऑयल प्ले है। देखो ठीक है, इस तरह से ऑयल प्ले के रख के ही मैं मैं जो भी डीजल इंजन में जैसा काम कर रहा हूँ ना वैसे ही इसमें कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आई अब तक और आएगी भी नहीं, क्योंकि इतना डेंजर नहीं है ये। ठीक है, इस तरह से हम लोग इसका क्रैक सेट भी कर लेंगे। अभी खोल के वापस गियर को अच्छे से फिटिंग करके फिर इसका हाउसिंग लगा देंगे हम लोग। देखो ये टॉप चक्कर है, जैसे हम लोग पियागो रिक्शा की अपे की गियर में जैसे सेटिंग करते हैं ना, इस तरह से ही इसमें ही करो, बस कुछ नहीं है। और क्या करो, ये जो अपना है ना क्रॉस का धार, वो सब एक साइड में ही रखो, एक ही जैसा। देखो इस तरह से ये क्रॉस ऐसे ही रखो। ठीक है, ये सेटिंग अच्छा सा बढ़िया से हो जाएगा। और ऐसे ही सेटिंग रखेंगे ना तो गियर भी थोड़े फ्री हो रहेंगे।
ठीक है, इस तरह से हम लोग ये सेकंड चक्कर और ये टॉप चक्कर लगा के हम लोगों ने इसका लॉक लगा दिया है। ठीक है, इस तरह से हम लोग इसको फिटिंग कर लेंगे। अभी इसकी फेस है ना जो, वो हम लोगों ने क्लीन की है, फिर भी इसमें थोड़ा सा कोई पैकिंग का टुकड़ा बुकड़ा है तो चेक कर लीजिए। चेक करके फिर इसमें हम लोग देखो ये लॉक अच्छे से बैठ गया कि नहीं, मैं चेक कर रहा हूँ। ये बैठ गया है अच्छे से, देखो ये अच्छे से बैठ गया है। अभी मैं इसको ऑयल प्ले है इसमें, इसमें भी ऑयल प्ले रहना चाहिए थोड़ा सा। अभी इसमें सिलिकॉन लगा के बिल्कुल बढ़िया से देखो ये मैंने फिट कर लिया और क्रैक भी अपना फ्री है, एकदम से फ्री। अभी इसका मैं जो सेल्फ का है अपना सामान वो सब फिट कर देता हूँ। कर दिया मैंने। अभी ये पावर कोयल वाला भी लगा दिया, जो हमारा वन वे चक्कर है वो सब यहाँ पे फिटिंग कर दिया है मैंने, और ये पावर कोयल भी लगा दिया है। अभी इधर ये साइड में लोड व्हील आएगा, लोड व्हील का की डाल के हम लोग इसका लोड व्हील भी फिट कर लेंगे। देखो दोस्तों, मुझे इसका कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं था, फिर भी मैंने ये कर लिया है। देखो ये टाइमिंग चेन भी हम लोग इसमें एक निशान रहता है, उधर ही वो टाइमिंग चक्कर रख के फिटिंग कर दिया है। और ये है अपना ऑयल पंप, ये ऑयल पंप का वेन प्रकार है, when pump बोला जाता है इसको। ये देखो ये when type है, when type है ना, वो बहुत कम आता है। वो जो हमारे डीजल इंजन में उससे भी वेन बोला जाता है, मगर उसका कुछ दूसरा प्रकार है, वो मैं शायद मेरे को भी ढूंढना पड़ेगा, बताऊंगा आपको। ठीक है, ये है टाइमिंग चक्कर, ऑयल पंप चक्कर। अभी हम लोग इसको असेंबल कर लेते हैं ऑयल पंप को। देखो मैंने धो के पूरा एमरी निकाल दिया, पूरा एमरी भरा पड़ा था इसमें, तो केरोसिन से अच्छे से सफाई कर लिया है। देखो अभी इसको हम लोग असेंबल कर लेंगे। ठीक है, अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, इस तरह से मैं इसको असेंबल कर लूँगा। इसको थोड़ा अच्छे से सफाई करके देखो ये सब क्लीन है। ऑयल पंप अच्छा वाला था तो मैंने यही चला लिया। देखो ये अपना फिटिंग हो गया। अभी मैं पूरा फिट करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, हो गया ये, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी लंबी होती जा रही है। देखो इसको अच्छे से मैंने टाइट कर लिया। अभी ऑयल डाल के आपको दिखाता हूँ। देखो ये बहुत प्रेशर रहता है ये ऑयल पंप का, when pump का। ये शायद एक मिनट में दो लीटर जितना ऑयल फेंक देता है बाहर, इतना प्रेशर रहेगा when pump का। ये ऑयल पंप है, इसका प्रकार when when pump बोला जाता है इसको, क्योंकि इसमें रोटर नहीं आता है, रोटरी रोटरी वैसे तो यही रोटरी बोला जाता है।
देखो ये मैं इसको भी अच्छे से टाइट कर लूँगा बोल्ट को, और फिर हम लोग इसका कटोरा लगा देंगे। देखो ये भी बिल्कुल बढ़िया से हो गया। स्टार वॉशर रख के इसका कटोरा हम लोग फिट कर लेंगे। ठीक है, ये चेन भी हो गया, टाइमिंग चेन का भी हो गया, ये स्टार वॉशर रख दिया। और अभी हम लोग इसमें, अभी मैं आपको पूरा फिट करके ही दिखा दूंगा। ठीक है, फिर चालू करके मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को इसकी आवाज़ कैसी है सब कुछ। देखो अभी ये कटोरा मैंने पूरा कंप्लीट किया है, फेसिंग, प्रेशर प्लेट, स्प्रिंग और क्लच बेल सब नया डाल दिया है इसमें। अभी सीधा मैं आपको फिटिंग करके ही इंजन को पूरा दिखा देता हूँ। ठीक है, देखो ये अपना इंजन हो गया रेडी। अभी चढ़ा के इसको वायरिंग वायरिंग करके चालू करके आपको दिखा दूंगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरे चैनल के मेंबर बन सकते हैं, तो आपको मैं सब लाइव दिखा सकता हूँ। देखो ये अपना चालू हो गया अच्छे से, बढ़िया से, एकदम सही से मैंने इसको फिटिंग कर लिया है। ठीक है दोस्तों, आप भी इस तरह से ही काम करिए ताकि आपके काम की कदर हो और आपका काम अच्छे से हो और आपका कस्टमर आपसे खुश हो जाए। ठीक है दोस्तों, देखो ये मैंने बढ़िया से फिटिंग कर लिया है और इसकी आवाज़ भी बहुत बढ़िया है, मस्त है। ठीक है दोस्तों, thank you. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye, good bye. मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you दोस्तों।